ट्रम्प और मोदी की महा मुलाकात अचानक से इतनी खास क्यों हो गई है? पांच घंटे की इस मुलाकात से पहले ही पाकिस्तान डर क्यों गया है? अमेरिका में मोदी और ट्रम्प के महा मेलन से पाकिस्तान के सीने पर सांप लोट रहा है ना चाहते हुए भी पाकिस्तान ने अमेरिका में होने वाली एक-एक गतिविधी पर अपनी पैनी नजर रखी है मोदी और टरंप की मीटिंग से पाकिस्तान के इस कदर डरे होने की सबसे बड़ी वज़ा क्या है ये हम आपको बताते हैं दरसल टरंप ने पाकिस्तान को लेकर अब तक का सबसे कड़ा रुख अपनाया है अब तक के अमेरिकी राश्रपती जान बूच कर पाकिस्तान की नापाक खरकतों पर आँख मूंदे रहते थे लेकिन टरंप वैसे नहीं है ट्रम्प ऐसे पहले अमेरिकी राश्ट्रपती बने हैं जिनोंने पहली बार वाइट हाउस में ईद की पार्टी नहीं दी है कहा जा रहा है कि इसके पीछे ट्रम्प का कड़ा रुख है इतना ही नहीं अमेरिका की जमीन पर खड़े होकर नरेंद्र मोदी ने जिस तरह पाकिस्तान को चेतावनी दी है और दोबारा सर्जकल स्ट्राइक करने की धमकी दी है उससे भी पाकिस्तान के होश फाक्ता है पाकिस्तान को पहली बार ये हिसास हो रहा है कि पूरी दुनिया के सामने वो नंगा हो चुका है उसकी आतंक परस्ती का राज खुल चुका है और ऐसे में उसका साथ देने वाला अमेरिका भी अब भारत के साथ खड़ा है ट्रम्प ने जिस तरह मोदी को बेस्ट फ्रिंट कहकर अमेरिका में उनका स्वागत किया है उससे तो पाकिस्तान की पतलून एकदम गीली हो गई है अब तक ट्रम्प ने किसी भी नेता का इस तरह वेलकम नहीं किया था ये तो एकदम साफ लग रहा है कि आतंक के मुद्दे पर अमेरिका और भारत की जुगलबंदी अब पूरी दुनिया में आतंकियों का बैंट बजाने के लिए तयार है और अमेरिका के इस रुक से पाकिस्तान खुब डरा हुआ है लहाजा वो नियू यॉर्क में होने वाली एक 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 अक्टिविटी पर अपनी नजर टिकाय हुए है वाकई मानना पड़ेगा भले ही पाकिस्तान का कोई नेता अमेरिका न आया हो लेकिन जिस तरह भारतिया नेता मोदी के एक एक मूव पर पाकिस्तानी पैनी नजर रख रहे हैं उससे पता चलता है कि पाकिस्तान के खौफ का आलम क्या है इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट